दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए हमारी यूट्यूब चैनल को और बैल आइकन को प्रेस कर इंटरस्टिंग वीडियो देखे सबसे पहले नमस्ते मित्रो वेदी करांती के दल के माध्यम से हम आपके सामने बहुती महत पर पुन्य विशे रखने जा रहे हैं विशे का नाम है लब जिहाद और बलातकार सबसे पहले आपको लब जिहाद के बारे में बताते हैं लब जिहाद जैसे कि आप जानते हैं कि जब कोई मुसल्मान यूवग किसे गैर मुसलिम यूवदी को बहला फुसला कर जूटे प्यार का नाटक करके उसको Islam में दिख्सित कर रेता है और उसको उसके धर्म से खारिस कर देता है उसको लब जहात का जाता है भारत में यही हो रहा है भारत में जितने भी हिंदू, सिख, या बॉध लड़किया या जैन लड़किया हैं सब को वो बहला फुस्ला कर अपने इसलाम में दिख्सित कर रहे हैं और उनके धर्म से खारिस कर रहे हैं अब ये लब जहाद आखिरकर होता क्यों है आप जानते हैं कि मुसल्मानों को ये जुनून सवार है कि भारत को एक इसलामिक देश बनाना है और ये मुझे कहने के आवशक्ता नहीं है कि उने से सरचालिस में भी जो जो खित्र जहां पर मुसल्मानों के आवदी ज्यादा थी वहीं खित्र पाकिस्तान और बंगलादेस में चले गए तो ठीक इसी के तहट उनका एक मुद्दा है कि भारत को इसलामिक देश बनाने के लिए यहां मुसल्मानों के आवदी ज्यादा होनी चाहिए और ये आवदी बढ़ने के लिए इनके पास बहुत से तरीके हैं कुस तरीके आपको मैं बता रही हूँ ध्यान देकर सुनिये सबसे पहला तरीका ये है कि एक बीबी से अने को बच्चे पैदा करो अग अब एक बीबी है तो उनसे ये कम से कम पांच से लेकर दस बच्चे पैदा करते हैं दूसरा तरीका ये है कि चार सादिया करो चार सादिया भी इनके सम्मिधान को अनुसार या इसलाम के सरीयत की अनुसार जायस है तो इसलिए एक बीवी से अगर दस बच्चे बैदा करते हैं तो चार बीवी उसे चालिस हो गए तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि दिन रात इनकी संख्या किस प्रकार से बढ़ रही है और ये बहुत ही युजनावत पे रिकेसे कर रहे हैं ताकि भार कोई इसलामिक देश बनाया जा सके दूसरा तरीका ये है कि आप अपनी संख्या को बढ़ाने के लिए दूसरों की संख्या कम करना भी अवश्यक है तो हिंद्यों की संख्या कम कैसे होगी कि उनकी लड़कियों को ही पटालो उनकी लड़कियों से जोटे प्यार का नाटक करके उनको मुसल्मान बनालो जो हिंद्यों लड़किया मुसल्मान बन चुकी हैं उनसे जो बच्चे पैदा होंगे वो भी मुसल्मानी होंगे तो इसी प्रकार मुसल्मानों की संख्या दीन डूगनी रात चोगनी बढ़ेगी दूसरा अन्य तरिका और है कि घुसपट करवाओ आप जानते हैं कि बंगलादेस की जो सीमा है वो बेंगॉल, त्रिपुरा, आसाम इन खित्रों से खुली हुई है और अनुमानों के तरपर यहां हर दिन पांच हचार मुसल्मानों की घुसपट होती रहती है वो इस पार आते हैं या उस पार चले जाते हैं या कुछ यहीं बस जाते हैं और उनको अपना रिस्तदार बना कर यहां के जो स्थानिय मुसल्मान हैं यहीं बसा लेते हैं गुस्पट हो चुकी है और इन्होंने बस्तियां भी बसा ली है फुस्तानिय भासा भी बोलने लगे हैं तो इस प्रकार से अब तक 65 सालों में बांगलादेसी घुस्पट्यों की संख्या अभी भारत में 6 करोड की आसपास हो चुकी है इसी प्रकार दीन रात ये संख्या से पूरी विदेशी ताकते जूड़ी हुई है विदेशी ताकत कौन जो गल्फ कंट्री है जो गल्फ देश आरब के खड़ी देश इनसे इनको खुला पैसा आ रहा है और इंडिया मुस्लीम स्कोलर्सिव फॉन्ट के नाम से तो ये पैसा कहां आता है यहां के मदर्सों के मजजितों को जहां वकाइदा मुसल्मान यवर को को ट्रेनिंग दी जाती है कि तुम्हें किस प्रकार से हिंदू लड़की की मानसिक्ता को समझना है और किस प्रकार से उनको फसा लेना है अपने जोटे प्यार के नाटक में उनको सेकुलार बनके दिखाना है उनको कठर ब अपना नहीं है और होता भी यही है कि मुसल्मान लड़का हिंदू लड़की को रिस्टोरेन में ले जाएगा उसको अच्छे अच्छे गिर्प देगा उसके समने नए-नए अच्छे अच्छे कप्रे पहन कर आएगा उसको सुन्दर दिखाएगा अपनी डाड़े वेगरा काटके रखेगा तो ऐसा करके वो उस लड़के को पहले तो इंप्रेस करता है और बात में उसको मुसलमान बना कर साधिव कर लेता है इस परकार ये काम दड़ाले से चल रहा है ये जो लब जिहाद है इसलिए कर रहे हैं ताकि हिंदियों की संख्या कम किया जाए और हिंदियों लड़की या सीक लड़किया या बौथ लड़किया सबको मुसलमानों से साधि करके मुसलमानों की संख्या बढ़ा दे जाए दूसरा महत पपुन विश्या है बलात कार जितना भी मेडिया उठा ले जा रहे हैं चाहे वो प्रिंट मेडिया हो चाहे इलेक्ट्रोनिक मेडिया हो सब में आपको बलातकार की ख़वरे सुनाई देती होंगी और बलातकार में ये आश्चर जी की बाद है कि केवल हिंदु महिला को ये बलातकार क्यों हो रहे हैं मैं तो कभी सुनी ही नहीं कि किसी इसाई महिला का या किसी मुसलिम महिला का बलातकार हुई हो आपने अगर सुना हो तो मुझे अवश्चर बताएं क्योंकि अगर ऐसा होता भी है तो 98% या 99% केस में हिंदु महिलाओं का ही बलातकार क्यों हो रहे हैं और ये अपने आप में बहुत ही सूचने वाली बात है, ये दो महत्पपुन्न मुद्दे हमने आपके सामने रखे। महत्पपुन्न इसलिये हैं क्योंकि जो समाज में अपनी स्त्रीव की रक्षान ही कर पाता, वो समाज अवरुष्चन नेस्ट हो जाता है। और ये बात मैं नहीं कह रही हूँ, ये बात कह रहे हैं योगराज सिक्रिशना अर्जुन से, कि है सिक्रिशना, जिस कुल के स्रियां तुसित हो जाती है, वो कुल अपने आफिन नस्ट हो जाता है, तो इसलिए मेरे भाईयों और बहनों, आपको मैं ये बार बार बता रही कि अपने इस्तरियों की रक्षा करने के लिए हम कटी वद हो और एक जूड हो, और इसलिए आपसे आभ़ान करती हूँ कि वैदिक करंती दल के साथ जूडें, और हम अपने इस्तरियों की रक्षा कर पाएं, § केवाल हम अपनी इस्तरियों को समझाना नहीं है, बल्कि हमा और हमारी अपनी सक्टी को बढ़ा है और हम अपनी स्त्रियोंग में जागरुपता लाएं ओम नमस्ते